ध्यानेनात्मनि पश्यन्ति केचिदात्मानमात्मना अन्ये सांख्येन योगेन कर्मयोगेन चापरे। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने मंगलवार के कार्यक्रम में। मैंने अभी थोड़े दिन पहले एक कार्यक्रम बनाया था कि आपके घर में vastu का प्रभाव कैसा होता है, कैसे कौन-कौन सी चीजों को कहां रखना चाहिए। उसी क्रम में उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मेरा काम यह बताना है कि आपके घर का जो स्नान कक्ष है वो कैसा होना चाहिए। वॉशरूम जिसको बोलते हैं ना, वो जिसमें आजकल लेटरिन और बाथरूम अटैच्ड की एकदम परंपरा चल बैठी है। <laughs> नल कल शौचालय एक ही में है, नल भी उसी में है, कल भी उसी में है, शौचालय भी उसी में है, और इसी को लोग शहरी बोलते हैं। तो एक ही छोटा सा कमरा, उसी में हगने की व्यवस्था भी है, उसी में नहाने की भी व्यवस्था है, उसी में सब करने की व्यवस्था है। पर कोई बात नहीं, आजकल शहरी चलन बढ़ा है तो हम शहरी हो गए हैं। मेरे घर में तो ऐसी व्यवस्था नहीं है, हमारे यहाँ नहाने का कमरा अलग है और हगने का कमरा अलग है। आइए आपको मैं विषय पर लेके आता हूं। <clears throat> उत्तर दिशा, दक्षिण दिशा, पश्चिम दिशा और पूर्व दिशा। मैंने इस क्षेत्र को घेर करके आप लोगों को समझाने के लिए ये बनाया है ऐसा चित्र कि ये पूर्व दिशा की तरफ, मतलब आपके घर के पूर्वी क्षेत्र पे आपका स्नान कक्ष होना चाहिए। स्नान कक्ष मतलब स्नान कक्ष, याद रखिएगा, आप जितनी बार भी, जितनी बार आप जितनी बार भी अपने वॉशरूम में जाते हैं उतनी बार आपको प्रेत पकड़ते हैं, वहां प्रेत का वास होता है। और अगर वहां से निकल करके या फिर वहां से निकलने के क्रम में आपने अपने शरीर का प्रोक्षण नहीं किया, शुद्ध नहीं किया, तो वो प्रेत आपके माथे पे बैठा रहता है। और फिर आप उसके बाद जितने भी आ, कुछ शुद्ध कर्म करते हैं वो सब अशुद्धि के दोष से युक्त हो जाते हैं, उसे शौच अशौच का दोष लग जाता है। इस वजह से हर बार जब कभी भी आप स्नान कक्ष में जाते हो, जहां पे आपका कमरा, वहां पे लेटरिन बाथरूम, वहां पे सब बने हुए हैं, एक ही में खिचड़ी मची हुई है, तो उसमें से जब भी निकलते हैं तो कम से कम आपको परस्पर प्रॉपर तरीके से शुद्धता का ख्याल रखना चाहिए। आपको उस कमरे में थोड़ी सी मिट्टी किसी डब्बे में जरूर रख लीजिए, गंगा जी की या अपने गांव की मिट्टी, या अगर ये नहीं कर सकते तो कम से कम उस विधि का सेवन जरूर करिए कम जी, जिससे शरीर शुद्ध होता है। कि स्नान करने के बाद जब आप मलमूत्र त्याग करने जाते हैं तो कितनी बार आपको कुल्ला मुखारी करना होता है, उस पर एक अलग कार्यक्रम बना दूंगा। पर यहां पे बात, ये आपके पूरे घर का कहां है, ऐसे ये आपके पूरे घर का पूर्वी हिस्सा है। ये आप यहां से बैठ करके यहां से खड़े हो जाएंगे और जो पूरब की तरफ क्षेत्र दिखेगा उसी की तरफ का ये क्षेत्र आपका स्नान घर बनेगा, जिसमें उत्तर और पूर्व के कोण पर नल और फव्वारा लगेंगे। अब यहां से तो घुस गए पूर्व में, अब इस इस रूम में घुस करके आपको क्या देखना है कि उत्तर दिशा किधर है और पूर्व दिशा किधर है, और उसके कोण पे नल और फव्वारा लगाइएगा। ऊपर से नहाने वाला आजकल बनता है ना वो झरना, तो नल और फव्वारा ये लगाना है। मैं आपको अपनी भी बाथरूम की स्थिति बता दूं, मेरे यहाँ ये दोनों में से कुछ भी नहीं है, मेरे यहाँ कल है, तो यहाँ पे नल और फव्वारा दोनों है, नहीं है। तो आपके घर में अगर नल और फव्वारा लगा है तो कम से कम आप ये काम उत्तर और पूर्व दिशा में कर सकते हैं। उसके जस्ट आप जब अगर पानी निकलने के ढलान की बात होती है तो आपका ढलान कैसे होगा, उत्तर और पूर्व दिशा की तरफ ही ढलान होगा। वॉशरूम में ढलान तो बनेगी ना, क्योंकि पानी में तो आप खड़े रह के नहाएंगे नहीं, तो ऐसे में उसका ढलान या तो उत्तर की तरफ हो या तो पूर्व की तरफ हो, मतलब उत्तर की तरफ या ढलान ऐसे ही रहेगा, या ढाल कैसा रहेगा, पूर्व की तरफ। ये देखिए मैंने इधर इशारा किया है, तो या तो ढाल इधर हो, मतलब इधर ऊंचा हो, ये वाला क्षेत्र ऐसे ऊंचा होता जाए और ऐसे नीचा होता जाए, ताकि पानी जो है वो या तो इधर जाए या तो फिर इधर जाए, है ना। यानी कि ढलान आपका या तो इधर हो या तो इधर हो, समझ गए होंगे, इतने तो बुद्धिमान हैं आप। तो ये बात नल फव्वारा कहां लगा दिया, उत्तर और पूर्व दिशा के मध्य में। ये देखिए उत्तर, ये रहा पूर्व, और यहां पे ढलान इधर रहा या तो फिर इधर रहा। उसके बाद इधर आते हैं, पूर्व दिशा की ही तरफ, जहां पूर्व है इसमें से ही आपको वॉश बेसिन निकालना है। मतलब ये आपके स्नान घर का कह सकते हैं कि बायां क्षेत्र, स्नान घर का बायां, जहां पे आपको वॉश बेसिन लगाना है। अब वहीं पे आप कुल्ला मुखारी भी करते हैं तो वहीं पे आपका वॉश बेसिन लगेगा, क्योंकि जगह कम है ना आपके बाथरूम में। तो ये बात। और उसके पूरब और दक्षिण, ये देखिए ये पूरबी क्षेत्र है और ये दक्षिणी क्षेत्र है। अगर शौचालय उसी में बनाना पड़े, हगने की व्यवस्था भी अगर यहीं करनी पड़े, तो आपको ये शौचालय जो है वो पूर्व और दक्षिण वाला, मैं हंस रहा हूं, ऐसे संस्कृति जो बने हैं हमारे यहाँ, जो आजकल क्या बोलते हैं उसको, डिब्बे में रहते हैं लोग, माचिस के डिब्बे में। माचिस, मैं जहां रहता हूं वहां आठ दस कमरे हैं। हाँ, मैं इसकी प्रशंसा नहीं कर रहा, पर मैं आपको ये बात बताऊं कि हम लोग गांव के जमीन को छोड़ करके शहर में गए हैं और अपने आप को कैद कर लिया है ऐसे डिबिया में, जहां पे एक खिड़की के लिए भी अलग किराया लगता है, अलग से उसके चार्ज बढ़ जाते हैं। तो ये पूरब का क्षेत्र और ये दक्षिण का क्षेत्र, इस दोनों के मध्य की स्थिति में आपको शौचालय बनाना है। मतलब मलमूत्र त्यागने की व्यवस्था यहां करनी है। और ये आपका पूरब क्षेत्र रहा और ये दक्षिण का क्षेत्र, पूरब और दक्षिण के क्षेत्र पे विद्युत उपक्रम लगाने हैं। आप यहां से इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि शौचालय कैसा बनेगा, पश्चिम के क्षेत्र पे और दक्षिण के मध्य पे, मतलब दक्षिण और पश्चिम के मध्य में शौचालय बने। एक बार फिर से समझा देता हूं। उत्तर और पूर्व के मध्य में नल और फव्वारा लगेगा जो आसमान से लटकेगा आपके माथे पे। ढलान किधर होगा, या तो उत्तर दिशा की तरफ या तो पूर्व दिशा की तरफ। वॉश बेसिन किधर रहे, आपके पूर्व दिशा से बाएं तरफ। और शौचालय किधर रहेगा, पश्चिम और दक्षिण के मध्य में, नैऋत्य कोण जिसको बोलते हैं, क्योंकि ये राहु केतु का स्थान होता है। और आपके गीजर कहां लगेंगे, उसको भी तो लगाना है, तो गीजर आप लगा दीजिए यहां पूरब और दक्षिण के कोण पे। ये लग गया आपका गीजर, जो बहुत गर्म गर्म पानी कभी कभी दे देता है। मैं कभी गया था, कहां गया था, हिसार गया था एक बार, बड़े अच्छे आ, मेरे हैं वहां पे, उन्होंने मुझे व्यवस्था तो बता दी कि पंडित जी ये चालू करोगे तो गर्म पानी आएगा, ये चालू करोगे तो ठंडा पानी आएगा, पर क्या कुछ वहां पे सिस्टम मुझे समझना है। <laughs> नल कल की बात, गर्म पानी इतनी कि जल जाए शरीर। फिर मैंने उनको बुला करके कहा कि भैया ये अपना सिस्टम बंद करो, मुझे ठंडा पानी ला के दे दो। मैंने ठंडे पानी से, ठंड का ही समय था तो ठंडे, आजकल गर्म पानी से वैसे नहीं ही नहाना चाहिए, ठंडे पानी से ही नहाइए। मैं तो इतने ठंडे पानी से नहाता हूं कि बहुत सारे लोगों को पच भी ना पाए, एकदम शीत है। तो ऐसा ऐसे आपका बाथरूम होना चाहिए और ऐसे आपका वॉशरूम होना चाहिए। मैंने कई जगह ऐसे देखे हैं जहां पे इतनी छोटी जगह है जहां पे एक व्यक्ति घुसे तो वापस मुड़ने के लिए भी वो मुड़ ना सके, उसी तरीके से जाए और उसी तरीके से निकले। ऐसे वॉशरूम आजकल के बन गए हैं जगह के कम होने के कारण। और यही हाल कुछ पूजा घर का भी हो गया है आजकल। तो ऐसे आपका वॉशरूम अगर बनेगा, स्नान कक्ष ऐसा होना चाहिए। आपके खाने पीने की व्यवस्था तो आपने बहुत अच्छी बना दी है, पर उसको निकालने की व्यवस्था बड़ी कमजोर बना दी है। अरे भाई निकालेंगे नहीं तो डालेंगे कैसे पेट में? तो पहले निकालने का प्रबंध अच्छा करो, फिर खाने का प्रबंध करना। पता चला निकलने की व्यवस्था जो है वो बहुत सफोकेशन में है, और भोजन का प्रबंध किचन में खूब बढ़िया modularkitchen बना दिया, और निकालने वाले का हाल यहां ऐसा है, गड़बड़। अब आइए गीता जी के श्लोकार्थ बता देता हूं। गीता जी के तेरहवें अध्याय के पच्चीसवें श्लोक में योगों की चर्चा की गई है। योग मतलब वो नहीं जो आप आजकल देखते हैं, ना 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 ना, वो योग नहीं, वो तो किसी और क्षेत्र में आपको लेके जाता है। वस्तुतः योगों की चर्चा गीता जी में की गई है, जिसमें karmyog, dhyanyog और saankhyayog की बात की गई है।
कोई ज्ञान के बल पे, कोई कर्म के बल पे और कोई ध्यान के बल पे परमात्मा को पाने की कोशिश करता है। और इसी तीन रास्ते से चल करके व्यक्ति खुद में खुद को और संपूर्ण परमात्मा के स्वरूपों को समझने की कोशिश करता है और इसी मार्ग के द्वारा वो परमात्मा के निकट जाकर के अपने आप को उसमें समा देता है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। ये बात जो मैंने कही है इसको मैंने हंसी स्वरूप बताया है। वस्तुतः मुझे आजकल के जो कई सारे प्रबंध होते हैं वो मुझे बिल्कुल भी नहीं भाते। जहां आप कंपटीशन में इतने ज्यादा घुस गए हैं कि आप अपने अस्तित्वों से ही अपने ही अस्तित्व की सुरक्षा नहीं कर पा रहे हैं। जहां सामने वाले ने आपको इतना ज्यादा शहरी बना दिया है कि आप अपने ही गांव में वो घूम करके और कई प्रकार के तर्क थोथे तर्क दे करके आपको आपके शौच से भी अतिक्रमण कर दिया गया है, शौच की व्यवस्था से भी अतिक्रमण कर दी गई है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।